Hello everyone, welcome to my channel cook with Shagun. मैं भाग्यश्री। आज हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स chikki. वैसे सर्दियों के दिनों में सबके घर में ड्राई फ्रूट्स chikki बनती है या कोई पीनट्स की chikki बनती है या गुंद पाक बनता है, कुछ भी जो हेल्दी होता है और ड्राई फ्रूट्स वगैरह यूज़ होते हैं वैसी चीज़ें बनती है सबके घर में। आज हम बनाएंगे ये ड्राई फ्रूट्स chikki जो बच्चों को भी इजीली खा सकते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट्स chikki के लिए यहाँ पे मैंने ली है 300 ग्राम खजूर ली है, यानी कि डेट्स ली है, एकदम नरम वाली है। इसके अंदर जो सीड्स है वो मैंने निकाल दिए हैं। आपके पास बिना सीड्स वाली हो तो आप वो भी ले सकते हो। सीड्स निकालने के बाद एक कढ़ाई में मैंने यहाँ पे घी लिया है। घी आपको यहाँ पे लेना है, 4 से 5 बड़े चम्मच लेना है। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद एक कप यहाँ पे मैंने बादाम ली है। एक कप में से थोड़ा सा ये कम है। बादाम को हम धीमी आंच पे इसे फ्राई कर लेंगे। इस, इस ड्राई फ्रूट्स chikki में जैसे ही हम बादाम को फ्राई करेंगे तो ये बादाम बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगी, बहुत ही अच्छी लगेगी इस chikki में। तो बारी बारी हम इसे निकाल देंगे प्लेट में। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिए है काजू। काजू को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे घी में। काजू को फ्राई करते वक्त आपको एक ध्यान रखना है कि एकदम धीमी आंच पे हमें इसे फ्राई करना है, क्योंकि काजू है वो जल्दी फ्राई हो जाते हैं, तो वो जल ना जाए इस बात का हमें ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने जितने काजू डाले थे वो फ्राई कर लिए हैं और उसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। उसी घी में हम खजूर डाल देंगे। यहाँ पे भी हमें गैस की आंच एकदम धीमी रखनी है। खजूर को हमें यहाँ पे फ्राई नहीं करना है, बस खजूर हमारा थोड़ा सा नरम हो जाए, यानी कि वो पेस्ट की तरह बन जाएगा, क्योंकि खजूर नरम है और गरम घी में हम इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो एकदम पेस्ट की तरह ये बन जाएगा। नरम हो जाए उसके बाद हम यहाँ पे खसखस डालेंगे। तो 3 से 4 बड़े चम्मच मैंने खसखस डाला है। खसखस यानी कि पॉपी सीड्स, तो आप वो डाल दीजिए। उसके बाद जो हमने काजू और बादाम को फ्राई किया था वो भी हम इसमें मिला लेंगे। यहाँ पे हम गैस बंद ही कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम कोई ट्रे लेंगे और ट्रे में ये मिक्सचर हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से ऊपर से प्रेस करके इसमें हम ट्रे में सेट करेंगे।
इस ट्रे को हम
15 मिनट के लिए फ्रीज में छोड़ देंगे सेट होने के लिए। 15 मिनट के बाद हम फ्रिज में से निकाल देंगे। आप देख सकते हो कि ये बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर लेंगे। ये बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो चुका है, तो इसके पीसेस भी बहुत अच्छी तरह से बाहर निकल रहे हैं। आप इसे एक एयरटाइट डब्बे में पैक करके स्टोर कर सकते हो। ये खाने में बहुत ही हेल्दी है, तो ज़रूर एक बार इसे बनाना और आपके बच्चे भी इसे खा लेंगे।
अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट भी कर सकते हो। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जो लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसके ऊपर क्लिक करिए, उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिए, जिससे क्या होगा, मैं जैसे ही न्यू वीडियो अपलोड करूँगी आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.